संजर राओ जी, आपने जिखा कि मैं एक हराम खोर लड़की हूँ आप एक सरकारी मुलाजी मैं एक मंतरी आप तो जानते ही होगे कि इस देश में हर दिन नहीं, हर घंटे कितनी लड़कियों के बालातकार हो रहे हैं कितनी लड़कियों का शोशन किया जा रहा है उनकी बॉडिस काटके ऐसी डार के फेक दी जा रही है उनकी काम की जगाओं पे उनको गालियां दी जा रही है उनका अपमान किया जा है, उनके खुद के पती, उनके कान, नाक, मुख, कान, जबड़े तोड़ रहे है और आपको पता है इसका जिम्मेदार कौन है इसका जिम्मेदार है यह जो मानसिक्ता आपने जिसका भॉंडा परदर्शन पूरे समाज के सामने, पूरे देश के सामने किया है वो मानसिक्ता इसकी जिम्मेदार है और इस देश की, इस देश की बेटी आपको माफ नहीं करेगी संजी जी आपने उन सब महिलाओं का शोशन करने वालों को शक्तिकरन किया है इस देश की बेटिया आपको माफ नहीं करेगी और जब आमिर खान जी ने कहा था मुझे इस देश में डर लगता है तब उनको किसी ने हराम खोर नहीं कहा या जब नसिर दिन शार जी ने कहा था तब उनको किसी ने हराम खोर नहीं कहा जो मुबए पुलिस की मैं तारीफ करते हुए नहीं धखती थी आप देख लीजिए मेरे पुराने कोई भी इंटर्वियू आज जब वो पाल घर की लिंचिंग में साध्यों को के सामने वो कुछ नहीं करते हैं खड़े रहते हैं या एक लाचार बाप जैसे कि सुषान के पिताजी उनकी एवाया नहीं लेते हैं मेरी स्टेक्मेंट नहीं लेते हैं तो इस परसाशन के चलते हुए अगर मैं उनकी निंदा करती हूँ यह मेरी अभी व्यक्ति की आजादी है मैं उनकी निंदा करती हूँ संजी जी मा आप की निंदा करती हूँ आप महाराश्र नहीं है आप यह नहीं कह सते कि मैंने महाराश् destaặc कि और संजी जी मैं 9 September को आरही हूं आपके लोग कह रहे हैं कि आप लोग मेरा जबडा तोड़ देंगे आप लोग मुझे मार डालेंगे आप लोग मुझे मारी है क्यूं कि इस देश की जो मिट्टी है वो ऐसी ही खून से सींच कर इस देश की जो गरिमा है और असमिता के लि यह क्योंकि हमको भी वो कर्ज निभाना है मिलते हैं 9 September को जै हिंद जै महराश्ट्र